Welcome to Engeecon Academy students और अब हम शुरू करेंगे अपने टेस्ट फाइव की डिस्कशन, जिसमें सबसे पहला सवाल है कि Coulomb's law is applicable for. तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने याद रखना है कि कूलम्स लॉ की चार्जेस से रिलेटेड दो कंडीशंस हैं, जिसमें से सबसे पहली कंडीशन ये है कि charges must be point charges, ठीक है, और दूसरी कंडीशन ये है कि at least one charge must be at rest. जब तक ये दो कंडीशंस पूरी नहीं होती हम कूलम्स लॉ को अप्लाई नहीं कर सकते। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो क्या Coulomb's law is applied for moving charges, ये हो जाएगा नहीं, point charges yes, any charges नहीं, तो ऑल ऑफ these भी नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा जी, अब ये बोला हुआ है कि electric field intensity at a infinite distance from a point charges. तो स्टूडेंट्स देखें, अगर इनफाइनाइट डिस्टेंस का बोला हुआ है तो इलेक्ट्रिक फील्ड और आर का इनवर्स का रिलेशन होता है। तो अगर आर आपके पास इनफिनिट हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपके पास ज़ीरो हो जाएगी कि at a infinity there will be no electric field. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास zero, option number C. Next सवाल है हमारे पास कि which of the following statements is correct. तो सबसे पहला सवाल ये है कि resistivity is resistance on depend on resistance या resistance is dependent upon resistivity, या दोनों एक दूसरे पे इंडिपेंडेंट हैं। तो ये देखें स्टूडेंट्स कि रेजिस्टेंस इक्वल होती है हमारे पास directly proportional to L by A, और ये जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन मैं हटाता हूँ तो यहाँ पर रेजिस्टिविटी डलती है। तो रेजिस्टेंस तो रेजिस्टिविटी पे डिपेंड कर रहा है क्योंकि रेजिस्टेंस की इक्वेशन में रेजिस्टिविटी आ रही है, लेकिन रेजिस्टिविटी जो है वो इस इक्वेशन का कांस्टेंट है, ठीक है। तो रेजिस्टिविटी जो है वो इंडिपेंडेंट होगी क्योंकि कांस्टेंट अपनी इक्वेशन में आने वाली हर चीज़ से इंडिपेंडेंट होता है। तो resistance will be independent of R, A and L. Resistivity इन तीनों चीज़ों पे इंडिपेंडेंट होगी। Resistivity will depend upon two things, temperature और मटेरियल। रेजिस्टिविटी सिर्फ स्टूडेंट्स इन दो चीज़ों पे डिपेंड करती है और किसी चीज़ पे डिपेंड नहीं करती। तो resistivity is dependent on resistance, ये बात गलत है, लेकिन resistance is dependent upon resistivity, option number B जो है वो ठीक है बिल्कुल। Two horse power is equal to, तो स्टूडेंट्स वन हॉर्स पावर हमारे पास इक्वल होती है सेवन फोर्टी सिक्स वॉट्स के, तो टू हॉर्स पावर हमारे पास इक्वल हो जाएगी seven forty six into two which is equal to fourteen ninety two watts, option number B. Next सवाल है कि which of the following materials have negative temperature of coefficient. Students जितने भी मेटल्स होते हैं ना आपके पास, ठीक है, उनका कोएफिशिएंट पॉजिटिव होता है, और जितने भी सेमीकंडक्टर्स होते हैं आपके पास या डायोड्स होते हैं उनका अल्फ़ा पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जर्मेनियम एंड सिलिकॉन इनका जो है वो नेगेटिव होता है जी, इन, इन दोनों का नेगेटिव होता है। सॉरी, यहाँ पर मैं नेगेटिव लिख रहा था। एल्यूमिनियम एंड आयरन का पॉजिटिव होता है, इनका भी पॉजिटिव होता है, इसका भी। तो ये ए ऑप्शन जो है जर्मेनियम एंड सिलिकॉन, क्योंकि ये दोनों सेमीकंडक्टर्स हैं तो इनका अल्फा या कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होगा, नेगेटिव होगा। नेक्स्ट सवाल है कि a wire is having resistance R is divided into 10 equal parts and all parts are connected in parallel, then the net resistance will be. अच्छा, अब स्टूडेंट्स जब आपने इनको 10 पार्ट्स में डिवाइड किया तो हर पार्ट की रेजिस्टेंस हो जाएगी आर बाई टेन। क्यों आर बाई टेन हो जाएगी? क्योंकि R is directly proportional to length. जब लेंथ 10 हिस्सों में डिवाइड होगी तो रेजिस्टेंस भी 10 हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी। फिर हमने क्या किया स्टूडेंट्स के इन 10 पार्ट्स को पैरेलल में लगा दिया। तो जब मैंने पैरेलल में लगाऊंगा तो नेट रेजिस्टेंस इक्वल हो जाएगी आर बाई एन। अब सारे के सारे रेजिस्टेंस जो हैं वो आर बाई टेन है, एन जो है वो 10 है, तो ये हो जाएगा मेरे पास R by hundred which is equal to zero point zero one R, जो कि बनता है हमारा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल है कि substance is having negative coefficient of resistance और एट एस टी पी उसकी रेजिस्टेंस जो है वो 10 ओहम है, what will be its resistance if temperature is increased. अच्छा, अब ये बात आप लोगों ने स्टूडेंट्स याद रखनी है कि अल्फ़ा जो है वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और अल्फ़ा जो है वो नेगेटिव भी हो सकता है। जिन चीज़ों का अल्फ़ा नेगेटिव होता है उनका टेम्परेचर इंक्रीज करने से उनकी रेजिस्टेंस जो है वो क्या करती है, इंक्रीज करती है, और सॉरी डिक्रीज करती है और कंडक्टेंस इंक्रीज करती है। जिन चीज़ों का अल्फ़ा पॉजिटिव होता है उन चीज़ों का टेम्परेचर इंक्रीज करने से उन चीज़ों की रेजिस्टेंस जो है वो इंक्रीज करती है। तो यहाँ पर हमें बोला हुआ है नेगेटिव कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, तो अगर हम इसका टेम्परेचर ज़्यादा करेंगे तो उसकी रेजिस्टेंस 10 से कम हो जाएगी। देखें जिसका अल्फ़ा नेगेटिव है उसका टेम्परेचर ज़्यादा करने से उसकी रेजिस्टेंस कम हो रही है, और यहाँ पर अगर हम देखें तो सिर्फ एक ही आंसर जो है वो 10 से कम है और वो कितना है, 8 ओहम है। नेक्स्ट सवाल है कि if a length of wire is increase 3 times and its cross section area is decrease 4 times then the resistivity of a wire. अब यहाँ पर स्टूडेंट्स रेजिस्टिविटी पूछा हुआ है, रेजिस्टेंस नहीं पूछा हुआ, और resistivity only depends upon temperature and material. तो लेंथ और एरिया को चेंज करने से रेजिस्टिविटी पे फ़र्क नहीं पड़ता, तो it will remain same. Option number C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है जी कि two resistors are having resistance R one and R two are connected in parallel, if their net resistance is R, which of the following is always correct. अच्छा स्टूडेंट्स, अब आपने ना सीरीज़ के लिए एक बात याद रखनी है कि सीरीज़ में हम कहते हैं कि जो नेट रेजिस्टेंस होती है it is greater than the greatest resistor in the circuit. और पैरेलल में हम कहते हैं कि जो नेट रेजिस्टेंस होती है it is smaller than the smallest resistor. तो इसका यह मतलब हुआ कि अगर सर्किट में दो रेजिस्टर्स लगे हुए हैं आर वन और are to, और दोनों पैरेलल में लगे हुए हैं, तो चाहे आर वन स्मॉल है तो नेट रेजिस्टेंस उससे भी स्मॉल होगी, और चाहे अगर are to small है तो नेट रेजिस्टेंस उससे भी स्मॉल होगी, यानी कि नेट रेजिस्टेंस जो है वो इन दोनों से कम होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि R is less than R one, और अगर R is less than R two लिखा होता तो वो भी हमारा करेक्ट ऑप्शन होता। अगला सवाल है कि when 6.2 exponent 10 raised power 18 charges flow through a wire of area इतना in 1 second then the current flowing through the wire is. अब यहाँ पर स्टूडेंट्स ये जो एरिया दिया हुआ है ना ये मिसलीडिंग है। क्यों मिसलीडिंग है? क्योंकि करंट की इक्वेशन सिंपली होती है एन ई बाई टी, इसमें कहीं एरिया का जिक्र ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप चार्जेस लगाएंगे तो ये आ जाएगा sixty two into ten raise to power eighteen, charge आ जाएगा आपके पास one point six six ten raise power minus nineteen और डिवाइडेड बाय 1 सेकेंड। अब आप लोग पूछेंगे कि ये ऊपर वाला सॉल्व कैसे होगा, तो स्टूडेंट्स ये सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है आपको। आपको ये बात याद होनी चाहिए कि six point two into ten power eighteen charges जो हैं वो 1 कूलम बनाते हैं, ठीक है। तो sixty two into ten power eighteen कितना बनाएंगे, तो वो 10 कूलम बनाएंगे, और 10 coulomb divided by 1 second equal हो जाएगा आपके पास 10 एम्पेयर। तो इसका आंसर है हमारे पास 10 एम्पेयर, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट सवाल है हमारे पास क्या copper wire of length 2 metre and cross sectional इतना एरिया हैज अ रेजिस्टेंस ऑफ इतना, the resistivity of a copper will be. तो स्टूडेंट्स रेजिस्टिविटी फाइंड करने के लिए आप सिंपली लगा देंगे आर ए बाई एल। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस हमें दी हुई है two into sorry resistance resistivity हो जाएगी R A by L, resistance यहाँ पर हो जाएगी two into ten power minus two, area यहाँ पर हो जाएगा one point seven into ten power minus six, और जो लेंथ है वो हो जाएगी हमारे पास 2 मीटर। ये 2 मीटर 2 मीटर से कट जाएगा और हमारे पास आ जाएगा one point six exponent ten power minus eight, जो कि बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल आ जाएगा स्टूडेंट्स हमारे पास कि मैंने internal resistance of a circuit is 0, terminal potential is equal to. अब ये देखिए स्टूडेंट्स टर्मिनल EMF equal होती है terminal potential plus I R के। अब अगर आई हमारे पास 0 हो गया तो EMF और टर्मिनल पोटेंशियल क्या होंगे हमारे पास, इक्वल हो जाएंगे। तो इसलिए मैं लिखता हूँ कि terminal potential is maximum when internal resistance is zero, तो ये हो जाएगा equal to E M F, option number C. और अगर मैक्सिमम आंसर होता तो वो आपका आंसर हो जाता। नेक्स्ट है जी कि a hundred watt and twenty volt bulb is connected to a forty volt power supply, the actual power consumption would be. अच्छा, वैसे वो बल्ब रेटेड है two twenty, two hundred volt पे, तो सबसे पहले हम उस बल्ब की रेजिस्टेंस फाइंड कर लेते हैं। तो रेजिस्टेंस इक्वल, पावर इक्वल होती है, पावर हमारे पास इक्वल होती है वी स्क्वायर बाय are के, तो आर इक्वल हो जाएगा हमारे पास पावर बाय वी स्क्वायर के, तो power, sorry V square by power के, तो वी है हमारे पास two hundred into two hundred divided by जो पावर है वो है हंड्रेड, ये कट गया आपस में, तो फोर हंड्रेड ओहम इसकी रेजिस्टेंस आ जाएगी। अब एक्चुअल पावर कंजम्पशन हमने जब वो फोर्टी वोल्ट के साथ कनेक्ट होगा तब फाइंड करनी है, तो वो हो जाएगी हमारे पास power is equal to V square by R. अब यहाँ पर वी हो गया हमारे पास forty into forty divided by four hundred हो जाएगा, तो ये ज़ीरो इसके साथ कट जाएगा, ये ज़ीरो इसके साथ कट जाएगा, ये फोर इसके साथ, तो आपके पास पीछे बचेगा फोर वॉट्स, जो कि बनता है हमारा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल है स्टूडेंट्स हमारे पास कि a fuse is connected in dash to a circuit and have a dash melting point. तो देखिए स्टूडेंट्स, जो फ्यूज़ होता है ना आपके पास, वो आपके पास सर्किट के साथ, घर के सर्किट की बात हो रही है यहाँ पर, वो लगता है सीरीज में, और बाकी सारा जो कनेक्शन हुआ होता है ना घर का, ये फॉर एग्जांपल आपका एसी है, ये आपका बल्ब है, ये आपका फ़ैन है, ठीक है, वो सारे आपस में पैरेलल पे लगे होते हैं। लेकिन फ्यूज़ का सीरीज़ में लगने का मकसद ये होता है कि अगर ये फ्यूज़ जो है ये यहाँ से बिजली ज़्यादा आएगी, वोल्टेज ज़्यादा आएगा, तो ये फ्यूज़ जो है ये मेल्ट हो जाएगा और यहाँ से आपका सर्किट जो है वो ब्रेक हो जाएगा और ये सारे के सारे ऑफ हो जाएंगे। लेकिन फॉर एग्जांपल अगर बल्ब फ्यूज़ होता है यहाँ से, तो यहाँ पर देखें एसी और फ़ैन चलते रहेंगे, लेकिन अगर यहाँ से आप फ्यूज़ गायब कर दें तो ना फिर एसी ऑन होगा आपका और ना फिर फ़ैन होगा और ना ही बल्ब होगा। तो इसलिए फ्यूज़ को हमेशा सीरीज़ में लगाया जाता है और उसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है ताकि अगर बिजली ज़्यादा आए तो वो जल्दी से मेल्ट हो जाए और आपकी जो है वो बाकी डिवाइसेस सेफ हो जाएं। तो इसका होगा कि सीरीज़ और लो, जो कि बन रहा है हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स के the steeper the Ohm curves of a conductor the dash current will flow through it. अच्छा, अब अगर मैं स्टीपर बनाऊं, यानी कि दो हैं मेरे पास, एक ये ग्राफ ए है, ये ग्राफ बी है, तो बी ग्राफ जो है वो स्टीपर है। अब ओहम्स लॉ की कर्व हमें क्या बताता है, slope is equal to conductance.
तो जितनी ज़्यादा स्लोप होगी उतनी ज़्यादा कंडक्टेंस होगी और जितनी ज़्यादा कंडक्टेंस होगी उतना ज़्यादा करंट पास होगा, तो more the current flow through it. Option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है जी कि हमने इस सर्किट में स्टूडेंट्स क्या करना है, नेट रेजिस्टेंस फाइंड करनी है। अब स्टूडेंट्स ये सर्किट जो है ना, ये देखने में सीरीज है लेकिन असल में ये बाईपास सर्किट है और ये तीनों रेजिस्टर पैरेलल में कनेक्ट हुए हुए। कैसे? देखिए स्टूडेंट्स, अगर बिल फर्स्ट में इस पहले वाले रेजिस्टेंस को रिमूव कर दूं तो क्या होगा, यहाँ से करंट आएगा, इधर आएगा, इधर आके इसमें से भी पास होगा और इधर आके इसमें से भी पास होगा, यानी कि पहले वाले को हटाने से दोनों बाकी वर्किंग में, तो पहला वाला बाकी दो के साथ क्या हुआ, पैरेलल में हुआ। फिर अगर मैं दूसरे वाले को रिमूव कर दूं तो फर्स्ट वाले में से करंट इस तरह करके पास होगा, सेकंड वाले में से करंट इस तरह करके पास होगा, तो यानी कि सेकंड वाला भी जो है वो बाकी दो के साथ पैरेलल में हुआ हुआ है, यानी कि ये तीनों असल में आपस में पैरेलल में कनेक्टेड है। तो पैरेलल के लिए हमें पता है अगर ये तीनों इक्वल हैं तो नेट रेजिस्टेंस इक्वल हो जाएगी आर बाय एन के। यहाँ पर आर जो है वो हमारे पास सिक्स है, डिवाइडेड बाय थ्री हो जाएगा, तो टू ओहम जो है वो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ये हमारे पास। नेक्स्ट है जी कि two batteries of twelve volt and eight volt are connected such that positive terminal of battery is facing each other, यानी कि ये ट्वेल्व वोल्ट है और ये सिक्स वोल्ट है, और यहाँ पर अगर आप देखें तो पॉजिटिव टर्मिनल्स दोनों के एक दूसरे को फेस कर रहे हैं। तो जब पॉजिटिव टर्मिनल एक दूसरे को फेस करते हैं तो नेट ईएमएफ इक्वल हो जाती है E one minus E two के, जो कि हो जाता है twelve minus eight which is equal to four volt. तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। अगर दोनों बैटरीज एक ही डायरेक्शन में पोटेंशियल को फेंक रही होंगी तो उनका ऐड हो जाएगा और ऑप्शन हो जाता हमारे पास ट्वेंटी। लेकिन क्योंकि ये दोनों देखें इसका पोटेंशियल इधर आ रहा है, इसका इधर जा रहा है, तो ये एक दूसरे को सब्ट्रैक्ट करेंगी तो ऑप्शन होगा फोर वोल्ट। नेक्स्ट है जी कि when charge enters electric field it is always acted upon by a force, it will only act when it enters perpendicularly या पैरेलल। तो स्टूडेंट देखें चार्ज जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर होगा उसके ऊपर फोर्स लगेगी। कैसे? फॉर एग्जांपल ये मैं एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना देता हूँ, ये पॉजिटिव हो गया, ये आपके पास नेगेटिव हो गया। अब अगर चार्ज लेट से परपेंडिकुलरली एंटर करता है, ये पॉजिटिव चार्ज है तो ये एंटर होगा और उसके ऊपर फोर्स लगेगी और ये नेगेटिव की तरफ जाएगा। और बिल फर्ज अगर एक पॉजिटिव चार्ज इस तरह भी ऐड करता है तो ये नेगेटिव इसको अट्रैक्ट करेगा, इसके ऊपर फोर्स लगेगी और ये एक्सेलरेट करेगा। तो चार्ज चाहे आपके पास परपेंडिकुलर इंटर हो इलेक्ट्रिक फील्ड में या पैरेलल हो, इसके ऊपर दोनों केसेस में फोर्स लगती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है जी product of resistance and capacitance have dimension similar to. तो देखिए स्टूडेंट्स ये निकाला गया है टाइम कांस्टेंट वाले कॉन्सेप्ट से, और टाइम कांस्टेंट इक्वल होता है हमारे पास आर सी के, आर इंटू सी के, जहाँ पर आर जो है वो रेजिस्टेंस है, सी जो है वो कैपेसिटेंस है, तो R into C is equal to time, option number B.
नेक्स्ट है जी, if the distance between the two plates of a capacitor is doubled what happens to energy stored in a capacitor. तो students energy stored in a capacitor की इक्वेशन है half V square E naught E R by D, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं एनर्जी का रिलेशन देखूं तो वो बन रहा है इनवर्स, यानी कि अगर distance between plates of a capacitor is doubled तो एनर्जी will become half. तो ये हो जाएगा हमारे पास option number B, energy is reduce to half. Next सवाल है कि ratio of electric field produced due to infinite sheet of charges to electric field produced by oppositely charge plates is. अच्छा, अब अगर मैं इनफाइनाइट चार्जेस की वजह से बनने वाली इलेक्ट्रिक फील्ड को देखूं तो वो होती है sigma by two epsilon naught, ये इन्फिनिट शीट हो गई। और अगर मैं ऑपोजिट प्लेट्स को देखूं तो वो होती है सिग्मा बाय एप्सिलॉन not. अब अगर मैं इन दोनों का रेशो निकालूं तो infinite sheets divided by parallel plates, ये हो जाएगा sigma by two epsilon naught into epsilon naught by sigma. तो ये कट गया आपस में और आंसर मेरे पास बचा वन बाय टू, जो कि है हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट सवाल है स्टूडेंट्स के SI unit for electric field intensity is. तो ये आपकी बुक की लाइन है कि न्यूटन पर मीटर भी है और वोल्ट पर मीटर भी है, सॉरी न्यूटन पर कूलम है और वोल्ट पर मीटर है। तो न्यूटन पर कूलम नहीं है, वोल्ट पर मीटर यहाँ पे मौजूद है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है जी कि three capacitor each having different capacitance are connected in parallel with a battery of six volt. Then तो स्टूडेंट्स पैरेलल सर्किट में आप लोगों ने याद रखना है कि पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है और चार्ज डिवाइड होता है, और सीरीज सर्किट में चार्ज कांस्टेंट रहता है या पोटेंशियल डिवाइड होता है और चार्ज कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ पर हो जाएगा कि all capacitor will have same potential, तो पैरेलल सर्किट में ये बात ठीक है। All will store, sorry all ये किस में लगे हुए हैं, पैरेलल में लगे हुए हैं, तो पैरेलल में all will have same potential, ये बात ठीक है। All will store different charge, ये बात भी ठीक है। All will store same charge, ये बात गलत है। तो बोथ ए एंड बी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट सवाल है हमारे पास कि an dielectric having relative permittivity of two is introduced between plates of a parallel plate capacitor, then capacitance will become. तो स्टूडेंट्स कैपेसिटेंस के बारे में याद रखें कि capacitance of medium divided by capacitance of vacuum is equal to E R. तो अगर ई आर टू है तो capacitance of medium will become two times of capacitance of vacuum, तो ये हो जाएगा two times option number A.
नेक्स्ट सवाल है कि two particles electron and proton are in uniform electric field, which particle will experience more force. तो स्टूडेंट्स इलेक्ट्रिक फोर्स की इक्वेशन होती है ई क्यू। अब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो दोनों की सेम है और चार्ज भी जो है वो दोनों का सेम है, which is equal to 1.6 exponent minus nineteen. तो जब ये दोनों चीज़ें सेम होंगी तो ऑब्वियस सी बात है कि फोर्स भी दोनों पे क्या लग रही होगी, सेम लग रही होगी। तो both will experience same force, option number C. Next सवाल है कि two charges of unknown magnitude are placed at a distance 3 millimetre from each other, what is the minimum amount of that charges that can possibly exert force. तो स्टूडेंट्स अच्छा, अब टू अननोन चार्जेस हैं और हमने ये बताना है कि चार्जेस की वैल्यू क्या होगी कि वो मिनिमम फोर्स एग्जर्ट करें बेसिकली। तो स्टूडेंट मिनिमम चार्ज जो पॉसिबल है वो है ही 1.6, तो हम कहेंगे कि force will be equal to K हो जाएगा 9 एक्सपोनेंट 9, फर्स्ट चार्ज हो जाएगा 1.6 एक्सपोनेंट माइनस 19, सेकेंड चार्ज भी हो जाएगा 1.6 एक्सपोनेंट माइनस 19 और डिवाइडेड बाय इनका जो डिस्टेंस है वो हो जाएगा 3 मिलीमीटर, यानी कि 3 एक्सपोनेंट माइनस 3। यहाँ से हम हटाएंगे तो ये आ जाएगा मेरे पास 3, और इस सबको स्टूडेंट जब मैं सॉल्व करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा 2.5 exponent 10 raise to the power minus 23, जो कि हो जाएगा हमारा। अच्छा, यहाँ पर स्टूडेंट्स याद रखिएगा ये 3 into three into ten raise to power minus three है क्योंकि ये आर स्क्वेयर होता है, तो इसलिए ये 3 जो है ये दोनों कट के 9 आ जाएगा। 1.6 इंटू 1.6 हमारे पास 2.5 आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 2.5 एक्सपोनेंट माइनस 23, जो कि है हमारा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा जी, नेक्स्ट सवाल है कि if R C is larger than, if R C is larger than the capacitor will be charge and discharge. अच्छा, अब सिंपल ये सवाल है कि अगर आर सी इक्वल होता है टाइम कांस्टेंट के, और टाइम कांस्टेंट जितना ज़्यादा होगा कैपेसिटर चार्ज भी उतना स्लो होगा और कैपेसिटर डिस्चार्ज भी उतना स्लो होगा, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आर सी होगा capacitor will be charge and discharge slowly, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट है जी कि direction of drift velocity is from. तो student drift velocity of electron होती है कि अगर ये एक वायर है हमारे पास, इसको हम पॉजिटिव और नेगेटिव से कनेक्ट कर देते हैं तो इलेक्ट्रॉन सारे के सारे रिपेल होंगे पॉजिटिव से और जाएंगे किधर, नेगेटिव से और जाएंगे किधर, पॉजिटिव की तरफ। तो ये हो जाएगा कि from negative to positive terminal of a battery, option number B.
नेक्स्ट सवाल है कि ना शॉर्ट सर्किट क्या होता है। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ओपन सर्किट की अगर बात की हो तो ओपन सर्किट का मतलब होता है कि एक्सटर्नल रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो गई है और करंट ज़ीरो हो गया है। और अगर शॉर्ट सर्किट की बात की हो तो इसका मतलब होता है कि एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ज़ीरो हो गई है और करंट इनफाइनाइट हो गया। तो यहाँ पर क्योंकि शॉर्ट सर्किट की बात की है तो ये हो जाएगा external resistance is zero, option number B. Next question है हमारे पास कि when a length of a conductor is doubled and the radius is reduced to half then the resistance will. तो स्टूडेंट्स रेजिस्टेंस का लेंथ के साथ जो है वो डायरेक्ट रिलेशन है और रेजिस्टेंस का रेडियस के साथ जो है वो इनवर्स का स्क्वायर है। तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ कि अगर आपके पास लेंथ जो है वो डबल हो गई और रेडियस जो है वो हाफ हो गया तो ये हो जाएगा two, two divided by one by four, ये फोर ऊपर चला जाएगा और ये हो जाएगा two into four which is equal to eight. तो जो हमारे पास रेजिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी, एट टाइम्स हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है जी कि a wire is stretched such that its length becomes two time of its actual length, what happens to the conductance of a wire. अच्छा देखिए स्टूडेंट्स, अगर जब भी ये लफ्ज लिखा होगा ना स्ट्रेच का, तो न्यू रेजिस्टेंस के लिए आपने फॉर्मूला यूज करना है एन स्क्वायर आर। अब यहाँ पर टू टाइम्स किया है हमने स्ट्रेच करके, तो ये हो जाएगा टू स्क्वायर फोर आर, ये हो जाएगा हमारे पास फोर आर, ठीक है, यानी कि रेजिस्टेंस फोर आर हो गई। लेकिन यहाँ पर हमसे कंडक्टेंस पूछा है, तो कंडक्टेंस होती है इनवर्स ऑफ रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस अगर वन बाय फोर, फोर हो गई है तो कंडक्टेंस हमारे पास वन बाय फोर हो जाएगी, तो बिकम्स लेस देन हाफ, मतलब हाफ से क्या हो गई है, कम हो गई है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है वो, अ, डी जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है जी कि keeping Ohm's law in consideration, a graph is plotted between potential and current of a material with the negative coefficient of resistivity, then what is true. देखिए स्टूडेंट, जब भी हम पोटेंशियल और करंट का ग्राफ प्लॉट करेंगे तो करंट क्योंकि, अ, सॉरी, जब भी हम ये प्लॉट करेंगे तो आप लोगों ने याद रखना है कि पोटेंशियल हमेशा एक्स एक्सिस पे आएगा और करंट हमेशा वाई एक्सिस पे आएगा। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल डिपेंडेंट है और करंट जो है वो इंडिपेंडेंट है। कुछ लोग इसको कहते हैं कि पोटेंशियल करंट ग्राफ में जो है वो पोटेंशियल जो है वो वाई पे आ जाएगा और इस तरह हो जाएगा। ऐसा कोई बात नहीं है स्टूडेंट, जब भी ग्राफ लिखा होता है, फॉर एग्जांपल अगर आपको बोला हो कि टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ या डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, तो टाइम हमेशा एक्स पे ही प्लॉट होता है। क्यों? क्योंकि टाइम जो है वो बेस क्वांटिटी है, ठीक है। तो जब भी आप पोटेंशियल करंट करेंगे तो पोटेंशियल आपका एक्स एक्सिस पे आएगा और करंट आपका वाई एक्सिस पे आएगा। जब हम ये प्लॉट करेंगे तो नेगेटिव कोएफिशिएंट का ग्राफ इस तरह से इंक्रीजिंग बनता है, क्योंकि नेगेटिव कोएफिशिएंट वाले मटेरियल्स वो होते हैं कि जिनको टेम्परेचर ज़्यादा करने से उनकी कंडक्टेंस ज़्यादा होती है। तो this graph will show increasing conductance, option number B.
नेक्स्ट सवाल है कि two bulbs of 50 watt and 100 watt are connected in series, which bulb will grow brighter. तो स्टूडेंट्स अगर याद रखिएगा कि पैरेलल की बात की हो तो brightness will be directly proportional to power, यानी कि जिसकी ब्राइटनेस ज़्यादा, पावर ज़्यादा होगी, उसकी ब्राइटनेस ज़्यादा होगी। और अगर सीरीज की बात की होगी तो brightness will be inversely proportional to power, ठीक है, जिसकी पावर कम होगी उसकी ब्राइटनेस ज़्यादा होगी। तो अगर ये सीरीज में कनेक्ट हुए हुए हैं तो कौन सा बल्ब ज़्यादा ग्रो करेगा, जिसकी पावर कम होगी, तो 50 वाट इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है जी कि which one will which of the following substance will substance will show a decreasing curve. तो स्टूडेंट डिक्रीजिंग ओहम कर्व का मतलब होता है ये कर्व, ठीक है, और ये कर्व कौन कौन से मटेरियल्स शो करते हैं, ये जो है, बल्कि आपको मैं इस तरह करता हूँ कि सबका बता देता हूँ। तो स्टूडेंट्स हमारे पास तीन किस्म के कर्व्स होते हैं, ठीक है। ये हमारे पास ओहमिक कर्व होता है जो कि स्ट्रेट लाइन होती है, ये जो है स्टूडेंट हमारे पास डिक्रीजिंग ओहम कर्व्स होता है, और ये जो है स्टूडेंट्स हमारे पास इंक्रीजिंग ओहम कर्व होता है। ये जो सबसे पहला वाला है स्टूडेंट्स, या ये आइडियल मटेरियल्स शो करते हैं या फिर ये metals at low temperature show करते हैं। ये वाला कर्व जो है स्टूडेंट्स ये metals at high temperature show करते हैं, और स्टूडेंट्स ये वाला जो है ये हमारे पास सेमीकंडक्टर्स शो करते हैं। तो यहाँ पर हमें बोला हुआ है कि डिक्रीजिंग कर्व, तो हमें ऐसा ढूंढना है कि जो मेटल्स जो हैं वो लो टेम्परेचर पे हों। तो लो टेम्परेचर पे तभी हो सकते हैं कि सॉरी एट हाई टेम्परेचर हो, तो हाई टेम्परेचर पे तभी हो सकते हैं जब वो ज़्यादा करंट कैरी कर रहे होंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा कि metals conductor carrying a very large current, तो जितना लार्ज करंट कैरी करेंगे उतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेंगे, और इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है जी, which of the following potential current curve correctly describes the material with positive value of coefficient. तो अभी हमने पढ़ा कि इसमें अल्फा की वैल्यू ज़ीरो होगी, इसमें अल्फा की वैल्यू नेगेटिव होगी, इसमें अल्फा की वैल्यू पॉजिटिव होगी। तो यहाँ पर हमसे पूछा हुआ है कि पॉजिटिव वैल्यू ऑफ कोफिशिएंट, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है जी कि ampere hour is a unit of, तो स्टूडेंट्स एम्पेयर आवर होता है current into time which is equal to ampere into hour which is equal to charge, ठीक है। तो ampere into hour is a unit of quantity of charge, option number C. Next question है कि several resistors are connected in parallel, the resistance of their equivalent resistor will. तो स्टूडेंट सिंपल सी बात है कि सीरीज में आप लोगों ने याद रखना है कि जो नेट रेजिस्टेंस होती है वो इंक्रीज करती है और पैरेलल में याद रखना है कि जो नेट रेजिस्टेंस होती है वो डिक्रीज करती है। इसी तरह अगर नेट कैपेसिटेंस की बात होगी तो वो सीरीज में डिक्रीज करेगी और नेट कैपेसिटेंस पैरेलल में जो है वो इंक्रीज करेगी। तो यहाँ पे क्योंकि रेजिस्टेंस का पूछा हुआ है तो in parallel net resistance will decrease, option number B. Next सवाल है कि which of the following is not a unit of conductance. तो स्टूडेंट्स यूनिट्स की अगर हम बात कर लें तो जो रेजिस्टेंस का यूनिट है वो होता है ओहम, जो आपके पास कंडक्टेंस है उसका यूनिट होता है ओहम इनवर्स, या इसको मैं सिंपली कहता हूं मोहो, और साइमन भी जो है वो इसका यूनिट है। अगर हम बात कर लें रेजिस्टिविटी का तो उसका होता है ओहम मीटर, और अगर मैं बात करूं कंडक्टिविटी का तो उसका होता है ओहम इनवर्स मीटर इनवर्स या मोहो मीटर इनवर्स। तो ये यूनिट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। तो ohm inverse is a unit of conductance, siemen is और mho is, ohm metre inverse is a unit of conductivity. तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है जी कि the resistance of a conductor having length of 1 metre and 1 area cross sectional is called as. तो देखिए स्टूडेंट्स रेजिस्टेंस की इक्वेशन होती है हमारे पास सिग्मा एल ओवर ए। अब अगर लेंथ भी 1 है और एरिया भी 1 है तो resistance is equal to what, resistivity. तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है जी कि test charge is taken as, तो ये स्टूडेंट याद रखने वाली बात है कि test charge is always taken as positive. Next question है हमारे पास कि pick the true statements about electric field lines. It provides information about direction of electric field, ये बात ठीक है क्योंकि अगर लाइंस राइट जा रही हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड राइट होगी, लेफ्ट जा रही हैं तो लेफ्ट होगी। Electric field lines provide information about type of field, तो ये बात भी ठीक है। कैसे, फॉर एग्जांपल अगर electric field lines right side पे जा रही हैं तो आपको पता होगा कि यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज पड़ा हुआ है और यहाँ पर नेगेटिव पड़ा हुआ है, तो आपको वो टाइप ऑफ चार्ज के बारे में बता रही हैं। तीसरा है जी electric field lines provide information about field strength. तो आप लोगों ने याद रखना है स्टूडेंट्स के नंबर ऑफ लाइंस जो हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं फील्ड स्ट्रेंथ के, तो यानी कि ये हमें फील्ड स्ट्रेंथ के बारे में भी बता रहा है। तो ऑल ऑफ these जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, option number D. Next question है कि the force on two electrons placed at a distance R from each other is F. ये सवाल ये किया हुआ है स्टूडेंट्स के दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये एक हो गया, ये दूसरा, इनके बीच में डिस्टेंस are है और इनके ऊपर जो फोर्स लग रही है आपस में वो लग रही है एफ। अब ये बोला हुआ है कि if two protons are placed at same distance, यानी कि अब अगर इनको मैंने निकाल के दो प्रोटॉन्स को रख दिया है और उनके बीच भी डिस्टेंस are है, तो अब उनके बीच फोर्स कितनी होगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो इनकी फोर्स होगी F is equal to K Q one Q two by R square, और इनकी फोर्स होगी K Q one Q two by R square. अब अगर हम देखें तो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन और चार्ज ऑफ प्रोटॉन जो है वो इक्वल होता है, आर ऑलरेडी इन दोनों का इक्वल है, तो क्या होगी, फोर्स इनकी इक्वल होगी, तो ऑप्शन होगा एफ। अगर पहले एफ थी तो अभी भी एफ ही होगी। नेक्स्ट सवाल है कि consider two charges four Q and two Q exerting force F on each other, यानी कि एक आपके पास चार्ज फोर क्यू है, दूसरा आपके पास चार्ज टू क्यू है, और इनके बीच में जो फोर्स है वो लग रही है एफ। ठीक है, अब हमने क्या किया कि हमने इन हमने क्या किया कि हमने इन दो चार्जेस के बीच में फोर क्यू और टू क्यू के बीच में वायर लगा दी, ये लग गई हमारी वायर। अब जब वायर लगेगी ना तो फोर क्यू से चार्जेस फ्लो करेंगे टू क्यू की तरफ, जब तक कि इन दोनों का चार्ज इक्वल नहीं हो जाता। तो इक्वल चार्ज फाइंड करने के लिए हम लेते होते हैं इनकी एवरेज, तो एवरेज आ जाएगी four plus two divided by two, तो ये हो जाएगा six by two equal to three Q. यानी कि जब हम इसमें से वायर रिमूव करेंगे ना तो ये चार्ज भी थ्री क्यू हो जाएगा और ये वाला चार्ज भी थ्री क्यू हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अब हमें फाइंड करना है कि फोर्स कितनी होगी। तो फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है क्यू वन क्यू टू के, तो न्यू फोर्स हो जाएगी Q one dash Q two dash divided by old force हो जाएगी क्यू वन क्यू टू। यहाँ पर न्यू चार्जेस हैं हमारे पास थ्री इंटू थ्री और ओल्ड चार्जेस हैं हमारे पास फोर इंटू टू, तो न्यू एफ हमारे पास हो जाएगा six by, uh, sorry, nine by eight into old F के। ठीक है, तो ये हो जाएगा option number C nine by eight of old F. अगला सवाल है हमारे पास कि consider two charges, consider two equal and opposite charges placed at a distance r from each other. If test charges move along the electric field line joining the two charges, electric field force experienced by it is. अच्छा स्टूडेंट्स, ये आप लोगों को याद रखना चाहिए कि अगर एक टेस्ट चार्ज मूव करता है पॉजिटिव के अलोंग, ठीक है, तो क्या होगा कि वो पॉजिटिव से दूर जाएगा इस तरह करके। ये एक टेस्ट चार्ज है, ये दूर जा रहा है, दूर जाएगा तो आर इसका इंक्रीज करेगा और इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी इंक्रीज करेगी। इसलिए हम लिखते हैं कि electric field due to positive charge decrease, ये लिखते हैं हम, ठीक है। फिर अगर एक चार्ज है पॉजिटिव, सॉरी नेगेटिव, और उसकी लाइन को हम फॉलो करते हैं, ठीक है, तो इसकी लाइन को जब मैं फॉलो करूँगा तो मैं चार्ज के करीब आऊँगा, तो आर आपका डिक्रीज करेगा और इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी इंक्रीज करेगी। तो हम लिखते हैं कि electric field due to negative charge if you follow a line increases. और फाइनली अगर मैं दो ऑपोजिट चार्जेस ले लूँ तो इस तरह होता है कि ये अगर पॉजिटिव चार्ज है, ये अगर नेगेटिव चार्ज है, तो फील्ड यहाँ से यहाँ जा रही है, ठीक है। जब फील्ड यहाँ से यहाँ मूव करेगी तो ये पॉइंट चार्ज जितना पॉजिटिव के पास होगा पॉजिटिव की फील्ड ज़्यादा होगी, और जितना दूर जाता जाएगा नेगेटिव की फील्ड ज़्यादा होती जाएगी और पॉजिटिव की कम होती जाएगी। तो थ्रू आउट द लाइन जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। तो if you follow a field line of a positive charge electric field decreases, if you follow a field line of a negative charge electric field increases, and if you follow a line between two charges electric field remain constant. तो इसका आंसर हो जाएगा remain constant, option number C. अगला सवाल है हमारे पास कि if you follow an electric field line due to a negative charge electric field dash and potential dash. तो स्टूडेंट्स इलेक्ट्रिक फील्ड की इक्वेशन होती है हमारे पास electric field is equal to K Q by R square, और पोटेंशियल की इक्वेशन होती है minus, sorry for negative charge minus K Q by R. यहाँ से अगर मैं ई का निकालूं तो ई का इन्वर्स रिलेशन आता है आर के साथ, जबकि वी का नेगेटिव का इन्वर्स रिलेशन आर के साथ आता है, जो कि मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ V is proportional to R. अब अगर मैं नेगेटिव चार्ज बनाऊंगा स्टूडेंट्स और यहाँ पर मैं इसकी फील्ड लाइन बनाऊंगा ऐसे करके, ठीक है, तो अगर मैं इसके पास आ रहा हूँ तो मतलब कि आर डिक्रीज कर रहा है। अब अगर आर डिक्रीज करेगा तो ऊपर इक्वेशन से जाहिर है कि अगर आर डिक्रीज करेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज करेगी, और यहाँ पर अगर मैं देखूंगा तो आर डिक्रीज करेगा तो पोटेंशियल डिक्रीज करेगा। तो इस हिसाब से मैं लिखूंगा कि electric field will increase and potential will decrease. Option number A जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला सवाल है हमारे पास कि negative gradient of electric potential is called as. तो ये स्टूडेंट्स डायरेक्ट सवाल है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि ग्रेडियंट सबसे पहले क्या होता है, तो एनीथिंग डिवाइडेड बाय डिस्टेंस। तो पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या हो जाएगा, डेल्टा we by D, और delta V by D equal होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के। तो ये हो जाएगा हमारे पास electric field intensity, option number B. अगला सवाल है कि two charges of minus four coulomb and nine coulomb are one metre away from each other, their equilibrium point will. अच्छा स्टूडेंट्स, इक्विलिब्रियम पॉइंट जो होता है ना आपके पास, ये मैं आपको सारा समझा देता हूँ। इक्विलिब्रियम पॉइंट हो चाहे चाहे ज़ीरो फील्ड पॉइंट हो या चाहे ज़ीरो फोर्स पॉइंट हो, ये तीनों एक ही चीज़ है, ठीक है। और इन तीनों को फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं कि हम दो फॉर्मूले यूज़ करते हैं। अगर हमारे पास स्टूडेंट्स लाइक चार्जेस होंगे ना, तो हम फार्मूला यूज़ करेंगे x is equal to under root Q one divided by under root Q one plus under root Q two into R. और अगर हमारे पास अनलाइक चार्जेस होंगे तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे x is equal to under root Q one divided by under root Q one minus under root Q two into R. और ये बात आप लोगों ने ख्याल रखनी है स्टूडेंट्स के ये जो x होगा ना, सॉरी ये जो Q1 होगा ये आपने स्मॉलर चार्ज लेना है, ठीक है। और ये जो x होगा ये आएगा आपके पास डिस्टेंस फ्रॉम स्मॉलर चार्ज। अगर आप डिस्टेंस फाइंड करना चाहते हैं ग्रेटर चार्ज से तो आपको r माइनस एक्स करना पड़ेगा। तो r माइनस एक्स आपके पास आएगा डिस्टेंस फ्रॉम ग्रेटर चार्ज। इस इक्वेशन में आपने साइन ऑफ चार्जेस को यूज़ नहीं करना। और फाइनली एक बात आप लोगों ने याद रखनी है कि अगर आपके पास आंसर नेगेटिव में आया तो इसका मतलब होगा कि ये बिहाइंड द चार्ज है पॉइंट, ठीक है। तो ये इस सारी बातें इस इक्वेशन को यूज़ करते हुए आप लोगों ने माइंड में रखनी है। अब हम अपना सवाल देखते हैं। तो ये पहला है जी कि अनलाइक चार्जेस हैं, तो अनलाइक चार्जेस की इक्वेशन यूज़ होगी हमारे पास x is equal to under root Q one divided by under root Q one minus Q two into R. अब यहाँ पे मैं वैल्यूज़ डालूंगा तो Q1 को हम हमेशा स्मॉलर चार्ज लेते हैं, तो ये हो जाएगा four divided by under root four minus under root nine into one. तो ये हो जाएगा मेरे पास two divided by two minus three which is equal to minus two metre. यानी कि this point is minus two metre का मतलब है बिहाइंड 2 metre from 4 coulomb charge. और अगर मुझे 9 कूलम वाले का फाइंड करना है तो मैं आर माइनस एक्स करूँगा, तो ये हो जाएगा मेरे पास आर हो जाएगा, अ, 1 माइनस माइनस टू हो जाएगा, तो ये 3 हो जाएगा। तो ये या तो 3 in front of 9 coulomb charge है या तो ये 2 बिहाइंड 4 कूलम चार्ज है। तो ये हो जाएगा option number D, 2 metre behind 4 coulomb charge. अगला सवाल हमारे पास आ जाता है कि in a region of space where electric field is zero, potential is. तो स्टूडेंट्स ये बात आप लोगों ने याद रखनी है कि अगर कहीं पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो हुई तो पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो हो जाएगा और पोटेंशियल आपके पास कांस्टेंट होगा। यानी कि फॉर एग्जांपल ये एक स्पेस है आपके पास, या इस तरह कर लेते हैं, चलें एक चार्ज स्फीयर है। अब हमें ये पता है कि उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड होती है ज़ीरो। तो अब अगर आप चार्ज को यहाँ से उठा के यहाँ पर फॉर एग्जांपल आप आते हैं या आप मूव करते हैं सिंपली इधर से इधर, ठीक है, ए पॉइंट से बी पॉइंट पे, तो आपका पोटेंशियल चेंज तो नहीं हो सकेगा। तो इसलिए हम कहते हैं कि जहाँ पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी वहाँ पे पोटेंशियल कांस्टेंट होगा। नेक्स्ट सवाल है कि a sphere having a charge Q and a radius R has a potential V। अच्छा, फॉर चार्ज स्फीयर अगर हम देखें तो फॉर चार्ज स्फीयर हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है स्टूडेंट्स वो, अ, सॉरी जो पोटेंशियल होता है वो हमारे पास इक्वल होता है K Q by capital R के, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं पोटेंशियल का रिलेशन निकालूं आर के साथ तो वो बन जाएगा इनवर्स, जहाँ पे आर जो है वो रेडियस ऑफ स्फीयर है। तो अब अगर मैंने रेडियस ऑफ स्फीयर को 2 टाइम्स किया है तो पोटेंशियल ऑब्वियसली मेरे पास कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, तो we by two इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है कि the closer you move towards a negative charge the more the potential, ठीक है। तो ये आप लोगों ने याद रखना है कि अगर पॉजिटिव चार्ज का लिखा हो, लेट से मैं कहता हूँ ये पॉजिटिव का चार्ज है और आप इसकी फील्ड को फॉलो करते हैं, ठीक है, मतलब कि आप इससे दूर जाते हैं, तो the far the you move from positive charge potential decrease करेगा और नेगेटिव चार्ज के आप जितना पास आते हैं उतना पोटेंशियल डिक्रीज करता है। तो ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो if the closer you move towards a negative charge the more the potential decreases, option number A. Next सवाल है हमारे पास कि a capacitor is charge and a battery is removed, now dielectric is introduced between the plates, the potential of the plates, uh, of the plates of the capacitor will. अच्छा, अब ये स्टूडेंट्स आप लोगों ने याद रखना है कि आपको देखना पड़ता है कि कनेक्टेड कैपेसिटर है या डिसकनेक्टेड कैपेसिटर है। अगर तो स्टूडेंट्स कैपेसिटर कनेक्टेड हुआ तो आप लोगों ने याद रखना है कि कनेक्टेड कैपेसिटर में पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है और चार्ज और कैपेसिटेंस का डायरेक्ट रिलेशन आ जाता है, और डिसकनेक्टेड कैपेसिटेड कैपेसिटर में चार्ज कांस्टेंट रहता है और पोटेंशियल का कैपेसिटेंस के साथ इनवर्स रिलेशन आ जाता है। अब यहाँ पर हमें कहा है कि capacitor is charge and battery is remove, यानी कि ये डिसकनेक्टेड कैपेसिटर की बात हुई है। Now if a dielectric is introduce between the plates, यानी कि अब हम ई आर ले आए हैं तो ई आर को लाने से कैपेसिटेंस ज़्यादा होती है, और यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है कि अगर कैपेसिटेंस ज़्यादा होगी तो पोटेंशियल हमारे पास डिक्रीज होगा और चार्ज क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा कि capacitance will, sorry, the potential of the plates will decrease, option number B. Next सवाल है हमारे पास कि three capacitor having equal capacitances are connected in series and their net capacitance is two F. Now if they are connected to a battery source of ten volt then the charge through each capacitor will be. अच्छा, सबसे पहले हम इसमें स्टूडेंट इंडिविजुअल कैपेसिटेंस फाइंड कर लेते हैं। तो सीरीज में हमें पता है कि कैपेसिटेंस इक्वल होती है net capacitance is equal to N C. यहाँ पर हमारे पास जो हैं वो थ्री कैपेसिटर्स हैं और हर कैपेसिटर की जो है वो टू एफ है, टू फैरेड है, तो ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स फैरेड, यानी कि हर कैपेसिटर जो है वो हमारे पास सिक्स फैरेड का लगा हुआ है। अब हमने क्या किया है कि हमने इन्हीं तीन कैपेसिटर्स को जो सिक्स सिक्स फैरेड के हैं उनको, अच्छा सॉरी ये सीरीज़ में लगे हुए हैं, तो सीरीज़ के लिए हमें नेट कैपेसिटेंस इस तरह से फाइंड करनी पड़ेगी कि सी बाय एन, तो ये हो जाएगा मेरे पास, अ, two by three farad, sorry ये इस तरह से होगा। अब ये हर कैपेसिटर जो है ये टू बाय थ्री फैरेड का है और हमने इसको कनेक्ट कर दिया है विथ यहाँ पर टेन वोल्ट की बैटरी के साथ, और हमें ये बताना है कि हर कैपेसिटर में से चार्ज कितना जाएगा। तो अब सीरीज़ में जो है वो चार्ज कांस्टेंट रहता है और वो चार्ज फाइंड करने के लिए हम करते हैं simply Q is equal to C V. Total C जो था वो हमारे पास टू था, वी जो है वो हमारे पास टेन है, तो ये हो जाएगा हमारे पास twenty coulomb charge which is equal to option number D. Next सवाल है हमारे पास कि if the amount of work required to move a charge Q from one point to another point then the potential difference between the two points is given by. तो स्टूडेंट्स ये बहुत डायरेक्ट सवाल है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसकी डेफिनेशन ही होती है work done per unit charge. बाकी आप एडिशनल पॉइंट्स लिख लें कि potential difference is a scalar quantity और जिसका ऐसा यूनिट जो होता है वो हमारे पास वोल्ट होता है। तो ये हो जाएगा इसका answer V is equal to W by Q, option number A. Next है जी कि two charges one coulomb and six coulomb have a ratio of force acting on them will be. तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि two charges will always exert equal and opposite force, हमेशा एक दूसरे पे इक्वल बट ऑपोजिट फोर्स लगाते हैं। तो B option number A B जो है यानी कि दोनों बराबर फोर्स लगाएंगे, तो फोर्स अगर बराबर होगी तो उनका रेशो वन रेशो वन आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट ऑप्शन है। तो यहाँ हो गया स्टूडेंट्स हमारा, अ, टेस्ट फाइव की डिस्कशन कंप्लीट। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में टेस्ट सिक्स की डिस्कशन के साथ मिलेंगे। Thank you.